अश्कार दोस्तों आज हम आपके इस वीडियो में बताएंगे कितने अजीब है ये पेड जिने देख आप भी हो जाएंगे हैरान ये तो हमारी पुरी दुनिया का बस प्रतिशित भाग जंगलों से भरा पड़ा है ऐसे तमाम जंगले जहां लाखो की संक्या में कई प्रजाती के पेड़ मौचू थे उन्ही में कुछ ऐसे अजीबोगरी पेड़ भी है जिन्हें देख कर आप वाकई हरार रहे जाएंगे यहां हम आपको कुछ ऐसे ही अद्बुत पेड़ों के बारे में बताने जा रहें जिसकी कर्पना कभी सपने में भी आपने नहीं की होगी अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्क्राइब करें और बेल आपन को भी जबादे कि इसी पेड़ की नियोजन आपके लिए लेकर रहते हैं और वीडियो पसंदाए तो लाइक सरूर करें इंदी जनुष के रंगों की तरह दिखाई देने वाले इस अनोखे पेड़ का नाम रैंबो यूकलिप्टर से बरसल यूकलिप्टर से पेड़ों की पजाती में एक लौपा है जिसकी एसी रंगीन छाल होती है इन पेड़ों का इस्तेमाल सफेद कागश बनाने में इस्तेमाल होने वाले पल्प के लिए किया जाता है इसकी बढ़ती मांग के कारण अब ये पेड़ कहीं देशों में देखने को बेल जाते हैं नंबर दो पे हैं बाओ बाब ट्री आफरिका अजीब से दिखने वाला यहाँ पेड़ मेड़ा गौसकर आफरिका में पाया जाता है इसे हिंदी में गोरक्षी कहते हैं इस पेड़ पर साल के 6 महीने पत्तों लगे रहते हैं और बाकी 6 महीने यह पेड़ एक ठून की भाती दिखाई देता है बाओ बाब का पेड़ देखने में उल्टे पेड़ जैसा लगता है जो इसकी सबसे अलग परचाने इसको देखने पर आभास होता है कि मानो पेड़ की जड़ें उपाई की और और तना नीचे की और हो इस पेड़ की उचाई 222 तक होती है अमेरिका के कालिफोर्निया राज्य में स्थीद सिकुआ ट्री अपनी हिरान कर देने वाली लंबाई और चलाई के लिए पुरी दुनिया में चर्ची थे ग्रेट सिकुआ नाम का यहाँ पेड़ सिकुआ बेडरान वंश का है जमीन से इसकी उचाई 24 मिटर होती है और इसका तनाथ 4 मिटर होता है इस तरह के पेड़ सिर्फ अमेरिका में ही 300 से जादा है यही नहीं भारत में भी सिकुआ ट्री पाय जाता है जिन्हें 1942 में कश्मीर और अलमोडा में लगा गया था नमबर चार पर है ड्रेगन ट्री अफरीका अफरीका की उतर पश्चिमी पटपर कैंडरी आलेंड में पाय जाने वाला ड्रेगन ट्री अपनी अनोखी बनावट और हिरान कर देने वाले दहश्य के लिए पूरे विश्व भर में चर्ची थे ग्रेगन ट्री को जिविद जिवाश में इसलिए माना जाता है क्योंकि जब इसे काटा जाता है तो इसमें से खून की तरह लाल रंग का रस निकलता है देखने में ये बिलकुल किसी छत्री नुमा लगता है नमबर पांच पर है राश्यमाई बरगत का पेड भारत भारत में आंद्र प्रिदेश के नागा गोंडा में इस्तिध है एक अनोखा राश्यमाई बरगत का पेड जिसे कोई भी देखता है तो हिरान रह जाता है इसकी खास बात यह है कि इस पेड पर कई तरों के जानवरों की आकरतिया उब्री हुई है जैसे बिच्चू, साप, अर्जगर, मगरमच, शेर और बहुत से पक्षू पक्षियों की वेशी तो वहां कि लोगों का मानना है कि यह पेड अपने आप में कलूता ऐसा बरगत का पेड है लेकिन वहीं कुछ लोग यह मानते हैं कि इस पेड के तने पर किसी ने इन कलाकरतियों को गड़ा है नमबर ची पर है एंजोल, ओक्ट्री, क्यारोलिना यह अद्बूत और विशाल पेड डक्षिन के लिना मस्ती थे माना चाते है कि एंजोल, ओक नाम कल यह पेड तीन सो से चार सो साल तक पुराना है इसकी उचाई लगबग छाचट फूट और चुड़ाई 25 फूट है यह पेड अपने आप में इतना अद्बूदी कि इसे देखने लोग दूर-दूर से आते हैं नमबर साथ पर है बोटल ट्री आस्ट्रेलिया ब्राची चीतों रूपे इस्ट्रीस नाम का यह पेड क्विंस लेंड आस्ट्रेलिया में पाया जाता है बोटल के तिरे दिखने की वज़े से इसे बोटल ट्री के नाम से जाना जाता है यह धर्ती के सबसे जहरीले पेडों में से एक है दरसल इस पेड से निकलने वाला दूर्धिया रस बहुत ही जहरीला होता है पुराने समय में तो इस पेर से निकलने बारे रज को शिकारी भालो या तीर में लगा कर शिकार करने के काम में भी लेते थे